जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव।
मैं हूं राजेश।
फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो मेजरली राइट चैनल की ओर से, वीडियो का टाइटल है Gippy Grewal versus Lawrence Bishnoi.
तो लॉरेंस बिश्नोई का फिर से नाम जो है सुर्खियों में आया है। वीडियो दोस्तों लास्ट तक जरूर देखना, मेजर गौरव आर्य का वीडियो है, उसकी चैनल मेजरली राइट से है। तो वीडियो लास्ट तक जरूर इसलिए देख रहे हैं कि लास्ट में हम आपके साथ जरूर बात करेंगे। उसके पहले आप एक काम कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हो और सब्सक्राइब करना ही किया है तो सब्सक्राइब का बटन को ठोक दीजिए
और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर से कीजिएगा।
चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्या और आप देख रहे हैं मेजरली राइट। गिप्पी ग्रेवाल के घर के आगे गोलियां चली। गिप्पी ग्रेवाल कौन है? ये एक पंजाबी सिंगर है जो वैंकूवर कनाडा में रहता है, और लॉरेंस बिश्नोई जो कि गैंगस्टर है, जो कि इस वक्त जेल में सजा काट रहा है, लॉरेंस बिश्नोई ने यह क्लेम करा है कि गिप्पी ग्रेवाल को ये जो शॉट्स इसके घर के बाहर फायर करे गए थे ये इसने करे थे, यानी कि लॉरेंस बिश्नोई ये कह रहा है कि हां मैंने करवाए थे। पहली बात। दूसरी चीज ये है कि उसने बोला है कि भाई तुम सलमान खान के बड़े तुम सगे हो, तो गिप्पी ग्रेवाल ने बोला कि मेरा सलमान खान से कोई लेना देना है नहीं, और सलमान खान से ना मेरी दोस्ती है ना मेरी दुश्मनी है। मैं सलमान खान को एक आध बार कभी मिलाऊंगा तो मिलाऊंगा, मुझे इतनी नॉलेज है नहीं सलमान खान के बारे में। बहरहाल दोस्तों मैं आपको बताता हूं, ये जो पूरा मामला है ना, ये I don't think it is related to Salman Khan. मुझे नहीं लगता कि इसका सलमान से कोई लेना देना है। ये वही खालिस्तानी नेक्सस है, वही पुराना। देखिए ये कबूतरबाजी बहुत पहले से करते आए हैं खालिस्तानी, ठीक है। और ये कबूतरबाजी एक टर्म है जो कि आप अगर गूगल में जाएंगे तो आपको पता लग जाएगा इसका क्या मतलब है। यानी कि जो जो बैंड्स होते हैं म्यूजिक के या पंजाबी सिंगर्स हैं, काफी करते हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा कि सब ऐसा करते हैं, नो not at all, लेकिन कई ऐसे हैं जो कि कबूतरबाजी में मुलव्विस हैं और वो पकड़े भी गए हैं, राइट। एक बार दलेर मेहंदी का भी नाम आया था कबूतरबाजी में, जबकि दलेर मेहंदी इधर ही रहते हैं, इंडिया में रहते हैं। तो बेसिकली क्या था कि यहां से इंडिया गए, फिर इंडिया से कुछ लोग पकड़ के गए, बोला कि ये गिटार बजाता है, ये तबला बजाता है, ये वो करता है वो करता है, हमारे पचास लोगों का ग्रुप जा रहा है बाहर। उसमें से यहां से ले गए लोग कनाडा, वहां पे छोड़ दिया, वहां पे खुले घूम रहे हैं, निकल लिए, वापस ही नहीं आए वो लोग। वो लोग वापस ही नहीं आए। गए किस लिए थे? म्यूजिकल प्रोग्राम्स के लिए। तो ये भी एक कबूतरबाजी का एंगल इसमें है इलीगल इमिग्रेशन में। अच्छा, कबूतरबाजी तो तब होगी ना जब भारत से कोई कनाडा जाएगा, या भारत से कोई यूके जाएगा, या भारत से अमेरिका जाएगा, तब होती है कबूतरबाजी, उल्टी तो होती नहीं है। अब ये बात मैंने क्यों बोली है, ये जो पूरा खालिस्तान का नेक्सस है दोस्तों, ठीक है। अभी मैं आऊंगा लॉरेंस बिश्नोई पे और मैं गिप्पी ग्रेवाल की भी बात करूंगा और लोगों की भी बात करूंगा। हुआ यह है कि इन लोगों ने आपसी रंजिश इतनी पाल ली है कि ये कत्ल पे उतर आए।
ठीक है दोस्तों, ये कत्ल पे उतर आए और इनकी रंजिश है किस चीज की? इस मामले में फिलहाल मैं लॉरेंस बिश्नोई की बात नहीं कर रहा, मैं खालिस्तानियों की बात कर रहा हूं। ड्रग्स, वेपन्स, एक्सटॉर्शन, कॉन्ट्रैक्ट, अब खालिस्तानी पढ़े लिखे हैं नहीं यार। आप किसी खालिस्तानी से बोलो कि भाई तुम डॉक्टर बन जाओ, that is impossible, that is impossible for a Khalistani. या आप किसी उससे बोलो कि तुम साइंटिस्ट बन जाओ, न्यूक्लियर साइंटिस्ट बन जाओ, रॉकेट साइंटिस्ट बन जाओ, ये सब तो कर नहीं पाएंगे खालिस्तानी। जो खालिस्तानी मुझे धमकी भी देते हैं, मुझे पता लगता है कि जो खालिस्तानी मुझे धमकी दे रहे हैं, कभी ईमेल कर दिया या कभी फोन पे किसी ने व्हाट्सएप, पता लगता है कि ये पढ़ा लिखा नहीं है, पता लग जाता है उसको देख के। थोड़ी पढ़ी लिखी धमकी दो यार। धमकी वो होनी चाहिए कि आपका मतलब क्या है। अगर आप मेजर गौरव आर्या को धमकी दे रहे हैं जान से मारने की, तो उसमें गौरव आर्या को डर तो लगे यार थोड़ा सा, उसमें खौफ तो पैदा हो कि देखो खालिस्तानी मुझे मार देंगे, कुछ दहशत तो हो गौरव आर्या में। अब गौरव आर्या में दहशत नहीं हो रही, गौरव आर्या हंस रहा है, ये कैसी धमकी होती है यार। अब मैं आपको बताता हूं उसमें हुआ क्या इनका खेल। खालिस्तानियों ने, ये देखो, फेसबुक पे लॉरेंस बिश्नोई ने वार्न करा गिप्पी ग्रेवाल को फेसबुक पे कि बॉस पूरी पिक्चर अभी बाकी है, और लॉरेंस बिश्नोई कह रहा है कि मैं पूरी पिक्चर रिलीज कर दूंगा। 2023 में मुंबई पुलिस ने सलमान खान के घर के आगे सिक्योरिटी इंक्रीज करी थी, उसके पर्सनल असिस्टेंट को ईमेल से थ्रेट मिला और एक केस रजिस्टर हुआ था लॉरेंस बिश्नोई के खिलाफ। लॉरेंस बिश्नोई ने बोला कि इसने बिश्नोई समाज के खिलाफ काम करा है, इसने ब्लैक बक मारा। दोस्तों आप जानते हैं बिश्नोई समाज के बारे में, राजस्थान में ही बिश्नोई समाज, पूरे हिंदुस्तान भर में बिश्नोई फैले हैं, लेकिन अगर आपने हिरन मारा या ऐसी कोई जीव हत्या करी बिश्नोइयों के सामने, तो भाई साहब फिर वैसे बड़े अच्छे लोग हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप उनके घर पे जाओ, यारी दोस्ती करो। मेरे कॉलेज में भी एक दो बिश्नोई थे मेरे साथ सेंट स्टीफेंस में, बड़े बढ़िया बंदे, कोई दिक्कत नहीं है। पर जब आप गांव के इलाके में जाओगे और हिरन विरन मारोगे, तब फिर मामला अलग लेवल पे चला जाएगा। ठीक है, तो इनका यह कहना है, लॉरेंस बिश्नोई का कहना है कि तुमने हिरन मारा, अब मैं तुम्हें ठोकूंगा। तो ये थ्रेट सलमान खान को मिली। अब ये जो पूरा मामला है ना गिप्पी ग्रेवाल का, और पूरा ये जो कनाडा का नेक्सस है, ये खालिस्तानी नेक्सस है, इसमें इनके सिंगर्स भी इन्वॉल्व हैं। मैं खास गिप्पी ग्रेवाल की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, मैं कह रहा हूं इनके सिंगर्स भी इन्वॉल्व हैं जो प्रो खालिस्तानी है। शुभ तो है ही पक्का खालिस्तानी, हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूं, चौबीस कैरेट खालिस्तानी है वो। और ये सारे के सारे जब इनको लगता है कि कॉन्सर्ट इनके भारत में कैंसिल हो गए, इनको फाइनेंशियल लॉस हो गया, तब ये भारत माता की जय बोल देते हैं। कैरेक्टर होता नहीं है, पाकिस्तानियों से फंडेड हैं ये लोग, तो जब पाकिस्तानियों में कैरेक्टर नहीं तो उनमें कहां से कैरेक्टर होगा। ठीक है जी, तो ये सब चीजें वहां पे चल रही हैं। उसके अलावा आ, सरी में, सरी जो है ब्रिटिश कोलंबिया में है, वहां पे इंडो कैनेडियन कम्युनिटी वाले जो है उन्होंने कन्फ्रंट करा प्रो खालिस्तानी एलिमेंट्स को, जो कि कॉन्सुलर कैंप लक्ष्मी नारायण मंदिर में कॉन्सुलर कैंप उन्होंने लगाया था। अच्छा, लक्ष्मी नारायण मंदिर में क्यों लगाया कॉन्सुलर कैंप? इसलिए लगाया क्योंकि एक पब्लिक प्लेस है, लोग वहां पे आते जाते हैं, लोगों का पहुंचना आराम से। उन्होंने बोला कि यार देखो, हमने ये सरी में इसलिए लगाया क्योंकि बहुत सारे लोग रहते हैं वहां पे, और हम ये नहीं चाहते कि इंडिया के मिशन है ओटावा, टोरंटो, वैंकूवर, वहां पे वहां से लोग वहां पे जाना पड़े, तो जहां जहां लोग हैं हम वहां पे चले जाते हैं। इसमें से सबसे जरूरी क्या है, जो पेंशनर्स हैं कई सारे, ठीक है जी, उनके लाइफ सर्टिफिकेट्स होते हैं ना, आपको एक एज के बाद पेंशनर्स को अप्रूव करना पड़ता है। एवरी ईयर एक लाइफ सर्टिफिकेट जाता है कि भाई you are alive, you are well, you are healthy, एक सर्टिफिकेट जाता है। तो ये लोग पेंशनर के पास चले जाते हैं कि भाई हम आपका ये लाइफ सर्टिफिकेट बना देते हैं। तो ये लोग सर्विस करते हैं एम्बेसी वाले, उनका काम यह है कि मतलब जो वहाँ पे इंडियन मूल के हैं जिनको पेंशन आ रही है गवर्नमेंट से, so they should be comfortable. अब उनके लिए इन्होंने लगाया वहां पे लक्ष्मी नारायण मंदिर में, सामने खालिस्तानी पहुंच गए, ठीक है जी, सामने खालिस्तानी पहुंच गए। खालिस्तानियों ने बड़ा दो सौ वहां पे काउंटर प्रोटेस्टर्स थे, दो सौ, यानी कि जो लक्ष्मी नारायण मंदिर में थे वो करीब दो सौ थे, और करीब पच्चीस प्रो खालिस्तानी थे, ठीक है, सिख्स फॉर जस्टिस वाले। और वहां पे फिर सरी की पुलिस आई और रफा दफा करा और खालिस्तानियों को लात मारी पीछे और उनको वहां से निकाला, जलील करके, रुसवा करके, बेइज्जत करके। पर खालिस्तानियों को कुछ फर्क नहीं हुआ क्योंकि वो कह रहे थे हम आए इसलिए बेइज्जत होने के लिए आए थे, उनको वहां से निकाल दिया। एनीवे, पहले जब इन्होंने बदतमीजी करना शुरू करा, खालिस्तानी बदतमीज होते ही आपको पता ही है, दे हैव नो कल्चर. खालिस्तानी जब बदतमीजी करना इन्होंने शुरू करा तो आ, वहां पे लोगों ने सोशल मीडिया पे पोस्ट करा और पुलिस को फोन करा, पुलिस आई, फिर पुलिस ने इनको लात मार के भगाया वहां से। और टेंपल के जो लीडर्स थे, जो मंदिर के वहां पे जो देखरेख करते हैं मंदिर की, उन्होंने ये बोला कि हम खालिस्तानी प्रोटेस्टर्स को फेस करेंगे, आप चिंता मत करिए। ये जो खालिस्तानीज हैं ये बहुत ज्यादा चूचू, देखिए एक जमाना था लोग कहते थे बचो इनसे, मैं आपको बताता हूं ये पूरा जो इंसिडेंट है ना, लोग कहते थे इनसे बचो यार, इनसे क्यों बचो, बदतमीज हैं, फूहड़ हैं, मुंह फट हैं, जाहिल हैं, ठीक है, ये कुछ भी कर देंगे, किसी को चाकू मार दिया। खालिस्तानी यही कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बार बार बोलता हूं ना, कोई न्यूरोसर्जन नहीं निकलता खालिस्तान, इतने बुद्धि है नहीं इनकी। ये हिंदुओं के दुश्मन, ये सिखों के दुश्मन, ये मुसलमानों के दुश्मन, ये ईसाइयों के, ये सब के दुश्मन है। जो इनसे अग्री नहीं करता, किसी के सर पर रॉड मार दिया, अनजान बंदे को पीछे से अटैक कर दिया, ये खालिस्तानी है। ये इन, ये जो खालिस्तानी ब्रीड है ना, इस ब्रीड का यही सिग्नेचर है, ठीक है। अब वहां पे पहुंच गए प्रोटेस्ट करने के लिए, बेइज्जत हो गए, जलील होकर उनको बाहर भगा दिया। और यहां पे अब लोग खड़ा होना शुरू हो गए हैं। अब इंडियन कम्युनिटी जो कि इज्जतदार कम्युनिटी है, जो कि, और उसमें हर एक धर्म का बंदा, उसमें हिंदू भी है, सिख भी है, मुसलमान भी है, क्रिश्चियन भी है, सब लोग मिलकर रहते हैं आपस में भाईचारे से। अब इन्होंने एक मन बना लिया है कि नहीं यार, खालिस्तानियों को ना आपको कन्फ्रंट करना पड़ेगा। मैं तो एक और चीज कहना चाहता हूं, जो इंडियंस है बाहर, आप यूके में रहते हो, यूएस में रहते हो, कनाडा में रहते हो, ऑस्ट्रेलिया में रहते हो, न्यूजीलैंड में रहते हो, जहां जहां खालिस्तानी है, बाय वेपन। जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज हैं आपके देश की, आप उसको कंप्लीट करो, बाय अ वेपन, हथियार खरीदो, क्योंकि ये खालिस्तानियों का कोई भरोसा नहीं है। आप अपने आप को डिफेंड करना सीख लो, मैं हिंदुस्तानियों से कह रहा हूं, buy a weapon and if you are in America buy an assault rifle. ठीक है, आप अपने देख लेना स्टेट का क्या रूल है, कंसील एंड कैरी है, क्या है मामला आपके स्टेट का, अलग अलग स्टेट का अलग अलग रूल होता है, लॉ होता है अमेरिका में, देख लेना। But if your state allows, keep two three weapons, keep a personal weapon on you which is a pistol, और घर के लिए कीप अ शॉटगन। किसी को कोई डाउट है, किसी भी इंडियन को कोई डाउट है which weapon he should buy, आप प्लीज कमेंट्स में हमें लिखिएगा कि मेजर साहब मैं अपना नाम लिखने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि उससे आपके प्रिवेसी और सिक्योरिटी कंसर्न्स भी होते हैं। आप बस लिख दीजिए I live in this city, which weapon should I carry, which weapon. मैं आपको बता दूंगा पूरा कि कौन सा हथियार जाके आप खरीदिए, कौन सा हथियार आपको चाहिए होगा होम डिफेंस के लिए, या फिर एंटी खालिस्तानी कौन सा हथियार आपको इस्तेमाल करना है। मेजर आपको पूरी इंडियन आर्मी की ट्रेनिंग वीडियो पे दे देगा। I will tell you which weapon to keep, right. But while dealing with Khalistanis, if your state allows, right, keep an AR in the trunk of your car, अगर आपका स्टेट अलाउ करता है तो। कई जगह सदर्न स्टेट्स हैं जहां पे तो लोगों के घर में टैंक है, तो मैं ये नहीं कह रहा टैंक खरीदो, लेकिन हथियार अपने खरीद लो। Buy weapons, all Indians everywhere.
So thank you दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। यहाँ पे जिस हिसाब से मेजर गौरव आर्या जी ने हमें जो बताया, जिसमें गिप्पी ग्रेवाल जो है वो है इंडियन सिंगर है, और अभी फिलहाल मतलब वो ज्यादातर उसके कंसर्ट बाहर के होते हैं और पंजाब में तो भाई भर भर के सिंगर है, हम देखते ही हैं।
हम्म, वो कनाडा में रहता है।
तो इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे जो सिंगर है इसमें इंक्लूड है, जिसमें बहुत सारे जो सिंगर्स है वो इंक्लूड है इनमें, ये खालिस्तान एक्टिविटी में।
हम्म। हम्म।
और बिश्नोई साहब तो है ही <laughs> खुलेआम एंटी खालिस्तानी यही है, और खालिस्तानियों को मतलब वो तो छोड़ने वाले हैं नहीं, है जेल में, ये भी बोल दूं जेल में है, लेकिन मतलब वो कबूल भी कर रहे हैं उसने जो किया है वो, और जो नहीं किया है वो भी।
एंटी खालिस्तानी। हम्म।
भाई नहीं किया तो नहीं किया, किया है तो किया खुलेआम।
हम्म। हाँ।
तो भाई ये तो मर्द बंदा है, ये तो समझ में। बिश्नोई गैंगस्टर समझ लो आप वही है अभी, क्योंकि उसके ऊपर जो मुकदमा है उसके बाद उसको जेल हुई, और जिस हिसाब से वो काम करते उस हिसाब से तो वो वही है, लेकिन किसी और को वो परेशान नहीं कर रहे।
हम्म।
उसको जो लगता है कि ये इंडिया के खिलाफ है, ऐसा कुछ है, तो वहां पे वो मतलब धम, धमकी भी देते और जो धमकी देते वो करते भी है, ऐसा सुनने में आया है।
खड़े हो जाते। हाँ।
बहुत डिटेल्स में हम भी नहीं जाते, जो दो तीन मामले हुए हैं उस मामले के थोड़े परिचित है, बाकी हमें भी नहीं पता है ज्यादा डिटेल्स में।
हम्म।
लेकिन जो मेजर गौरव आर्या ने बताया है वेपन्स की यहाँ पे दोस्तों बात हुई है, तो उसका मतलब ये नहीं कि आप इंडिया में यूज करो, इंडिया में नहीं है अलाउड कोई भी स्टेट में कोई भी वेपन हो, ठीक है।
हाँ। हम्म।
इंडिया में किसी भी नागरिक को राइट्स नहीं है।
आप पुलिस ऑफिसर हो, आपको गवर्नमेंट देती है, वो चीज़ सारी सब कुछ अलग है, लेकिन आप आम नागरिक है, आपके पास वैसे कोई राइट्स नहीं है। सेल्फ डिफेंस के राइट्स सबके पास होते हैं, लेकिन सेल्फ डिफेंस के लिए आपको वेपन्स नहीं रख सकते, किसी किसी को दिए जाते हैं, लेकिन पूरी ट्रेनिंग के साथ।
वेपन्स नहीं रख सकते। हम्म उसकी भी बहुत लीगल फॉर्मेलिटी है और सब कुछ।
लीगल फॉर्मेलिटी होती है, ट्रेनिंग होती है, सब कुछ होता है सब।
हम्म और उसको अगर लगता है कि उसको लाइफ थ्रेट है, मतलब ऐसा कुछ है, तो तो वो अप्लाई कर सकता है और उसको मिल सकता है, बाकी किसी को नहीं मिल सकता।
हाँ, वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। हम्म वो कोर्ट डिसाइड करेगी, पुलिस थाने वाले जो है वो डिसाइड करेंगे, आप नहीं कर सकते हो डिसाइड।
हम्म।
ये मैं यहाँ पे पहले अमेरिका जो है वहां पे स्टेट वाइज कुछ रूल्स है, वहां पे यूज कर सकते हैं, बट वो सिर्फ अमेरिका, वहां तो बच्चे भी यूज करते हैं, जो कोई कोई स्टेट में तो बोला ना मैं गवर्नमेंट, वहां पे तो टैंक भी लेते हैं, तो ये सारी चीजें अलग।
हाँ। हाँ, वहां पर तो बहुत सारे घर में मिल मिलते हैं वेपन्स। <laughs> टैंक भी रखते हैं घर में।
हाँ, अमेरिका पूरा स्टेट अलग है क्योंकि वहां पे हर एक घर में सोल्जर है, क्योंकि वहां पे अमेरिका में एजुकेशन के साथ आर्मी ट्रेनिंग ये सभी ट्रेनिंग भी दी जाती है, क्योंकि अमेरिका के ऊपर हमला इसीलिए तो कोई देश वाले करते नहीं है भाई।
हम्म। हम्म उसके घर घर से हथियार निकलते हैं।
घर घर में फौजी है ऐसा समझ लो, तो वहां पे सब लोग ट्रेन है, उसको ट्रेनिंग पर्टिकुलर मिलती है।
हाँ।
तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। आपको वीडियो कैसे लगी comment में लिखकर जरूर बताइएगा। फिलहाल हम आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं और अगले वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।